नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे टेक्निकल हेल्पर का Previous Year Question Paper है, जो कि 28 अगस्त 2018 का है, फर्स्ट शिफ्ट। इससे पहले के सभी शिफ्टों को अपन पहले ही देख चुके हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप चैनल के प्ले लिस्ट से भी देख सकते हैं। तो आज के यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, थ्री फेज वाले मोटर के थ्री फेज वाइंडिंग के लिए निम्नलिखित में से किन अक्षरों का उपयोग किया जाता है? तीन फेज वाली मोटर में थ्री फेज वाइंडिंग के लिए इनमें से कौन से अक्षर का उपयोग किया जाता है? इनमें से कौन से अक्षर का उपयोग किया जाता है? तो फटाफट से कमेंट करके आंसर बताना है क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यू वी डब्ल्यू। किन अक्षरों से उपयोग किया जाता है, किन अक्षरों का उपयोग किया जाता है? यू वी व डब्ल्यू का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, धनात्मक विद्युत से आवेशित होने वाले आयनों को क्या कहते हैं? धनात्मक विद्युत से आवेशित होने वाले आयनों को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए दे रखा है ऋणात्मक, बी दे रखा है धनायन, सी दे रखा है पॉजिट्रॉन, डी दे रखा है फर्मियान, ई दे रखा है छिद्र। तो धनात्मक विद्युत से आवेशित होने वाले आयनों को क्या कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धनायन कहते हैं। क्या कहते हैं? धनायन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से किस कौन सा अनियन का एक उदाहरण है? पोटेशियम, मैग्नीशियम, हाइड्रोजन, कैल्शियम या फास्फोरस। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कैल्शियम। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन है, एम्पियर घंटा दक्षता और लेड एसिड सेल की वाट घंटे दक्षता का अनुपात क्या होता है? एक के हमेशा एक से कम है, सी दे रखा है एक हमेशा एक से अधिक है, डी दे रखा है अनंत, ई दे रखा है या तो ये या सी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा हमेशा एक से अधिक होता है। क्या होता है? हमेशा एक से अधिक। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, बैटरी की धीरे धीरे आवेशित करने से मदद मिलती है। बैटरी को धीरे धीरे आवेशित करने से क्या मदद मिलती है? ऑप्शन ए दे रखा इलेक्ट्रोलाइट का उचित स्तर बनाए रखे, बी दे रखा इसकी आरक्षित क्षमता बढ़ाए, सी दे रखा सल्फेशन को रोके, डी दे रखा इसे ताज़ा और पूर्ण रूप से विकसित रखे, ई दे रखा ए और बी दोनों। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा? बैटरी को धीरे धीरे आवेशित करने से मदद क्या मिलती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसे ताज़ा और पूर्ण रूप से विकसित रखे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन है, एडिसन सेल के ऋणात्मक प्लेट का निर्माण किससे किया जाता है? तांबा, जस्ता, लेड, आयरन ऑक्साइड या सिल्वर ऑक्साइड।
तो एडिसन सेल होता है, उसकी ऋणात्मक प्लेट किसकी बनी होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा आयरन ऑक्साइड की। किसकी बनी होती है? आयरन ऑक्साइड की। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से किससे इलेक्ट्रोलाइट के विशिष्ट गुरुत्वाकर्षण को मापा जाता है? मैनोमीटर, टेकोमीटर, हाइड्रोमीटर, पायरोमीटर या साइको साइक्रोमीटर। तो इलेक्ट्रोलाइट के विशिष्ट गुरुत्वाकर्षण को किससे मापा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हाइड्रोमीटर द्वारा। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन है, एक सफेद बैंगनी काला रंगीन रजिस्टर होगा। तो दोस्तों जो प्रतिरोधकों की पट्टी दी जाती है, तालिका दी जाती है कलर कोड की, उसके आधार पर बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आप प्रतिरोधकों की तालिका के आधार पर अगर इसको सोल्व करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सत्तानवे ओम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सत्तानवे ओम। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, शुष्क सेल किसका एक संशोधित रूप है? डेनियल सेल का, लेक्लांची सेल का, लेड एसिड सेल का, एडिसन सेल का या ए और बी दोनों का? तो शुष्क सेल किसका एक संशोधित रूप है? राइट आंसर हो जाएगा लेक्लांची सेल का। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क की अनेक शाखाओं द्वारा निर्मित एक बंद परिपथ को क्या कहते हैं? परिपथ, शाखा, जंक्शन, लूप, टर्मिनस। तो क्या कहा जाता है नेटवर्क की अनेक शाखाओं द्वारा निर्मित एक बंद परिपथ को क्या कहते हैं? एक बंद पथ को क्या कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा लूप। क्या कहते हैं? लूप। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, एक परिपथ के निम्नलिखित गुणों में से कौन सा परिपथ के वोल्टेज में परिवर्तन का विरोध करता है? प्रेरकता, धारिता, प्रवाहकता, प्रतिरोध या रिलक्टेंस। करेक्ट आंसर क्या होगा? इनमें से एक परिपथ के निम्नलिखित गुणों में से कौन सा परिपथ के वोल्टेज में परिवर्तन का विरोध करता है? कौन सा है इनमें से? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धारिता। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. दोस्तों अगला क्वेश्चन है, उद्दीप्त लैंप का जीवन काल लगभग होता है। उद्दीप्त लैंप होता है उसका जीवन लगभग कितना होता है? सौ घंटे, दो सौ घंटे, एक हजार घंटे, पाँच हजार घंटे या दस हजार घंटे। तो दोस्तों एक उद्दीप्त लैंप का जीवन लगभग कितना होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक हजार घंटे। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित वाष्प या गैसों में से कौन सा फिलामेंट लैंप में पीला रंग प्रदान करेगा? हीलियम, पारा, सोडियम, मैग्नीशियम या नियोन। राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोडियम। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लैंप नीचे दिए गए प्रतीक से संकेतित है? यह किसका प्रतीक चिन्ह है? इसको बताना है, फटाफट से कमेंट करके बताइए कि यह किसका प्रतीक चिन्ह है। डिस्चार्ज लैंप का, फ्लोरोसेंट लैंप का, ओसिलेटरी लैंप का, नियॉन लैंप का या फ्लैश लैंप का। करेक्ट आंसर क्या होगा? फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डिस्चार्ज लैंप का। किसका प्रतीक है? डिस्चार्ज लैंप का। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि एक कुंडली की प्रतिबाधा और प्रेरणिक प्रतिक्रिया क्रमशः 25 ओम और 20 ओम है तो तार का प्रतिरोध क्या होगा? यह क्या दे रखा है? इंपिडेंस दे रखा है और रिएक्ट इंडक्टिव रिएक्टेंस दे रखा है, दोनों दे रखा है। प्रतिबाधा कितना दे रखा है? 25 ओम। वह इंडक्टिव रिएक्टेंस अर्थात एक्सएल कितना दे रखा है? 20 ओम। ज्ञात क्या करना है? आर। क्या ज्ञात करना है? आर ज्ञात करना है, प्रतिरोध ज्ञात करना है। तो इसके लिए फॉर्मूला कौन सा होगा? आर बराबर अंडर रूट जेड का स्क्वायर माइनस एक्सएल का स्क्वायर। क्या हो जाएगा? जे इंपिडेंस का स्क्वायर माइनस प्रेरणी के प्रतिक्रिया का स्क्वायर। तो इस सूत्र द्वारा इसको हल करेंगे तो आर बराबर जेड का मान कितना दे रखा है? 25, तो 25 का स्क्वायर माइनस 20 का स्क्वायर अंडर रूट 25 का वर्गमूल कितना होता है? 625 माइनस 20 का कितना होगा? 400 अंडर रूट 625 में से 400 जाएगा तो कितना बचेगा? 225 अंडर रूट में इसका वर्ग कितना हो जाएगा? 15। राइट आंसर कितना हो जाएगा? 15 ओम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 15 ओम। अगला क्वेश्चन है, समानांतर संयोजन में जुड़ा कैपेसिटर निम्नलिखित में से किसके जैसा होता है? ऑप्शन ए दे रखा श्रृंखला में रजिस्टर, बी दे रखा समानांतर में रजिस्टर, सी दे रखा समानांतर में प्रेरकता हो, डी दे रखा ए और सी दोनों, ई दे रखा है बी और सी दोनों। राइट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रृंखला में रजिस्टर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा ओम के नियम का प्रतिनिधित्व करने वाला वक्र है। रैखिक, परवलयिक, अतिपरवलयिक, आयताकार, अतिपरवलयिक, ज्यावक्रीय। करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट आंसर हो जाएगा रैखिक। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, एक सीआरटी स्क्रीन पर किसकी परत छड़ी होती है? सोडियम की, कैल्शियम की, फास्फर की, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की या जस्ता की? तो एक सीआरटी स्क्रीन पर किसकी परत छड़ी होती है? सीआरटी का फुल फॉर्म होता है कैथोड रे ट्यूब। क्या होता है सीआरटी का full form? Cathode ray tube.
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसकी सीआरटी की स्क्रीन होती है, उस पर किसकी परत छड़ी होती है? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फास्फर की। किसकी छड़ी होती है? फास्फर की। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, रेक्टिफायर का उपयोग किसे रूपांतरित करने के लिए किया जाता है? एसी से डीसी, डीसी से एसी, अधिक वोल्टेज से कम वोल्टेज, कम वोल्टेज से अधिक वोल्टेज या ए और बी दोनों। तो रेक्टिफायर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? राइट आंसर क्या होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का उपयोग किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर में कितने डायोड होते हैं? फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर में कितने डायोड होते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक, दो, तीन, चार या पांच। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर में होते हैं चार डायोड। कितने डायोड होते हैं? चार डायोड। अगला क्वेश्चन, एक जंक्शन डायोड में किसके कारण छिद्र होता है? अतिरिक्त प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन, गायब इलेक्ट्रॉन, अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन या गायब प्रोटॉन। तो एक जंक्शन डायोड में किसके कारण छिद्र होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर हो जाएगा गायब इलेक्ट्रॉन्स के कारण। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, स्थिर विद्युत द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा ट्रांजिस्टर प्रवाहित होता है? यूजेटी, एफईटी, मोस्फेट, एनपीएन ट्रांजिस्टर या इन सब। तो राइट आंसर क्या होगा? स्थिर विद्युत द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा ट्रांजिस्टर प्रभावित होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा option number C, MOSFET. Correct answer क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन, जर्मेनियम क्रिस्टल को फास्फोरस परमाणु से मादित किए जाने पर यह हो जाता है विद्युत रोधक, पी टाइप अर्धचालक, एन टाइप अर्धचालक, अतिचालक या स्थायी चुंबक। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों एक जर्मेनियम क्रिस्टल को फास्फोरस परमाणु से मादित किए जाने पर यह क्या बन जाता है? राइट आंसर हो जाएगा option number C, N type अर्धचालक। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एन टाइप अर्धचालक। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है 220 वोल्टेज और 60 वाट रेटिंग वाला एक विद्युत बल्ब 220 वोल्टेज और 40 वाट रेटिंग वाले एक अन्य विद्युत बल्ब से श्रेणी क्रम में संयोजित है। किसमें है? श्रेणी क्रम में संयोजित है। यह संयोजन एक 220 वोल्टेज स्रोत ईएमएफ से संयोजित है, तब क्या होगा? तब क्या होगा? ऑप्शन दे रखा 60 वाट वाला बल्ब 40 वाट वाले बल्ब से अधिक तीव्र प्रकाश देगा। सी दे बी दे रखा है 40 वाट वाला बल्ब 60 वाट वाले बल्ब से अधिक तीव्र प्रकाश देगा। सी दे रखा है दोनों बल्ब नहीं जलेंगे। डी दे रखा दोनों बल्ब समान स्तर पर जलेंगे। ई दे रखा 60 वाट वाला बल्ब जलेगा और 40 वाट वाला बल्ब नहीं जलेगा।
तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जब सीरीज में जुड़े हुए होंगे तो 40 वाट वाला बल्ब 60 वाट वाले बल्ब से अधिक तीव्र प्रकाश देगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा फिलामेंट लैंप खालिस्तान के सिद्धांत पर कार्य करता है, किस सिद्धांत पर काम करता है? तापन प्रभाव, रासायनिक प्रभाव, स्थिर वैद्युत प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव या विद्युत गतिक प्रभाव। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा फिलामेंट लैंप हमेशा तापन प्रभाव के सिद्धांत पर काम करता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन है डायनेमोमीटर गतिमान कुंडली उपकरण में विक्षेपित टोर्क खालिस्तान होता है। कुंडली में धारा के व्युत्क्रमानुपाती, कुंडली में धारा के अनुक्रमानुपाती, ऑप्शन सी दे रखा है कुंडली में धारा के वर्ग के अनुक्रमानुपाती, डी दे रखा है शून्य, ई दे रखा है कुंडली में धारा के वर्गमूल के अनुक्रमानुपाती। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कुंडली में धारा के वर्ग के अनुक्रमानुपाती। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है केल्विन डबल ब्रिज खालिस्तान के मापन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होता है। प्रेरकता, धारिता, कम प्रतिरोध, उच्च प्रतिरोध या प्रतिबाधा। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कम प्रतिरोध के लिए। केल्विन डबल ब्रिज कम प्रतिरोध के मापन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है क्लिप ऑन टाइप मीटर खालिस्तान भी कहलाता है। क्लिप ऑन टाइप मीटर को क्या कहा जाता है? दूसरा नाम क्या है? Megger, energy meter, tachometer, tone tester या फिर वोल्ट मीटर। तो क्लिप ऑन टाइप मीटर को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर हो जाएगा टोंग टेस्टर भी कहा जाता है। क्लिप ऑन टाइप मीटर को क्या कहा जाता है? टोंग टेस्टर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्न में से कौन गतिमान आयरन उपकरणों की विशेषता नहीं है? इनमें से कौन सी गतिमान आयरन उपकरणों की विशेषता नहीं है? नहीं है बताना है। ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन ए इसका विक्षेपण धारा के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होता है, बी दे रखा है इसका पैमाना एक समान नहीं होता है, सी दे रखा यह है एसी और डीसी दोनों के मापन है तो प्रयुक्त होता है, डी दे रखा इसे एमीटर की भांति उपयोग किया जा सकता है, ई दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से इसका विक्षेपण धारा के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है गैल्वेनोमीटर जो इसमें आवेश प्रवाह मात्रा की गणना करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है वह क्या कहलाता है? ऑप्शन ए दे रखा फ्लक्स मीटर, बी दे रखा बैलास्टिक गैल्वेनोमीटर, सी दे रखा है एनर्जी मीटर, डी है इलेक्ट्रोडाइनेमोमीटर वाट मीटर, ई दे रखा वाइब्रेशन गैल्वेनोमीटर। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है खालिस्तान विक्षेपण द्वारा मीटर की शुद्धता निर्धारित की जाती है। ऑप्शन ए दे रखा पूर्ण स्केल, बी दे रखा आधा स्केल, सी दे रखा पूर्ण स्केल का एक तिहाई, डी दे रखा पूर्ण स्केल का एक चौथाई, ई दे रखा पूर्ण स्केल का दसवां भाग। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पूर्ण स्केल विक्षेपण द्वारा मीटर की शुद्धता निर्धारित की जाती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है इंडक्शन मोटर की क्रॉवलिंग खालिस्तान के कारण होती है। स्टेटर लेमिनेशन के अनुचित डिजाइन के कारण, बी दे रखा है कम वोल्टता आपूर्ति के कारण, सी दे रखा है उच्च बार के कारण, डी दे रखा है मोटर में उत्पन्न हार्मोनिक्स के कारण, ई दे रखा है उच्च वोल्टता आपूर्ति के कारण। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मोटर में उत्पन्न हार्मोनिक्स के कारण। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा परीक्षण डीसी शंट मोटर पर रनिंग डाउन परीक्षण भी कहलाता है? इनमें से कौन सा डीसी शंट मोटर पर रनिंग डाउन परीक्षण भी कहलाता है? कौन सा परीक्षण है? ऑप्शन ए दे रखा है रिटार्डेशन परीक्षण, बी दे रखा है रिजेक्ट रीजनरेटिव परीक्षण, सी दे रखा है बैक टू बैक परीक्षण, डी दे रखा है स्विनबर्न परीक्षण, ई दे रखा है हॉपकिंसन परीक्षण। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रिटार्डेशन परीक्षण। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है ब्लॉक्ड रो रोटर परीक्षणों में स्लिप किसके बराबर होती है? शून्य, शून्य पॉइंट पाँच, शून्य पॉइंट सात सौ सात या एक या एक पॉइंट चार सौ चौदह। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों ब्लॉक्ड रोटर परीक्षणों में स्लिप एक के बराबर होती है। किसके बराबर होती है? एक के बराबर होती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन स्टार डेल्टा स्टार्टर का भाग नहीं है? इनमें से कौन सा है जो स्टार डेल्टा स्टार्टर का भाग नहीं है? कॉन्टैक्टर से timer, interlock switch, thermal overload relay या इन सब। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों डेल स्टार डेल्टा स्टार्टर के भाग नहीं है बताना है, इनमें से कौन सा नहीं है? तो कॉन्टैक्टर भी नहीं है, टाइमर भी नहीं है, इंटरलॉक स्विच भी नहीं है, थर्मल ओवरलोड रिले भी नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी, ये सभी नहीं है स्टार डेल्टा स्टार्टर के भाग। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन है, dc motor द्वारा उत्पन्न यांत्रिक शक्ति अधिकतम होती है जब, ऑप्शन ए दे रखा बैक ईएमएफ प्रयुक्त वोल्टता के बराबर होता है, बी दे रखा बैक ईएमएफ प्रयुक्त वोल्टता के आधा होता है, सी दे रखा बैक ईएमएफ शून्य के बराबर होता है, डी दे रखा बैक ईएमएफ प्रयुक्त वोल्टता के एक चौथाई होता है, ई दे रखा बैक ईएमएफ प्रयुक्त वोल्टता के बराबर होता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, back EMF प्रयुक्त वोल्टता के आधा होता है। कितना होता है? आधा होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, इंडक्शन मोटर की प्लगिंग को कार्यरत किया जाता है जबकि ऑप्शन ए दे रखा है किसी भी दो स्टेटर फेज के सप्लाई टर्मिनलों का आदान प्रदान कर किया जाता है, बी दे रखा दो स्टेटर टर्मिनलों को एक साथ छोटा कर दिया जाता है, सी दे रखा किसी भी दो स्टेटर टर्मिनलों को डीसी स्रोत से जोड़ा जाता है, डी दे रखा किसी भी दो स्टेटर टर्मिनलों का अर्थिंग किया जाता है, ई दे रखा या तो बी या सी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा किसी भी दो स्टेटर फेज के सप्लाई टर्मिनलों का आदान प्रदान किया जाता है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा थ्री फेज इंडक्शन मोटर में उत्पादित टॉर्क खालिस्तान है। ऑप्शन ए दे रखा स्टैंड स्टील पर रोटर में प्रेरित ईएमएफ के वर्ग के सीधे अनुपात में, बी दे रखा स्टैंड स्टील पर रोटर में प्रेरित ईएमएफ के सीधे अनुपात में, सी दे रखा स्टैंड स्टील पर रोटर में प्रेरित ईएमएफ के वर्ग के विपरीत अनुपात में, डी दे रखा स्टैंड स्टील पर रोटर में प्रेरित ईएमएफ के विपरीत अनुपात में, ई दे रखा स्टैंड स्टील पर रोटर में प्रेरित ईएमएफ के वर्गमूल के विपरीत अनुपात में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? थ्री फेज इंडक्शन मोटर में उत्पादित टॉर्क कैसा होगा? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टैंड स्टील पर रोटर में प्रेरित ईएमएफ के वर्ग के सीधे अनुपात में। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, यदि एक चार ध्रुव थ्री फेज पचास हर्ट्ज स्टार से जुड़ी इंडक्शन मोटर में पाँच प्रतिशत पूर्ण लोड स्लिप है तो मोटर की पूर्ण गति भार, पूर्ण भार गति क्या होगी? पूर्ण भार गति ज्ञात करना है। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी नो लोड गति ज्ञात करेंगे। क्या करेंगे? नो लोड गति ज्ञात करेंगे। तो एन बराबर एफ इंटू एक सौ बीस बटे पी। एफ का मतलब फ्रीक्वेंसी, पी का मतलब पोल्स की संख्या। तो एफ कितना दे रखा है, फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है, पचास हर्ट्ज गुणा एक सौ बीस बटे पोल्स की संख्या दे रखी है चार, तो चार चार ती बारह, अर्थात ये तीस बार कट जाएगा, बचेगा कितना, पचास गुणा तीस करेंगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ। कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ आरपीएम हो जाएगी नो लोड गति। क्या हो जाएगी, पंद्रह सौ आरपीएम।
तो बात करें स्लिप दे रखा है और नो लो फुल लोड गति ज्ञात करनी है। क्या ज्ञात करनी है? फुल लोड गति। तो दोस्तों स्लिप का मान कितना दे रखा है? पाँच प्रतिशत। तो पाँच बराबर शून्य लोड गति कितनी है? पंद्रह सौ R P M minus full load गति ज्ञा, ज्ञात करनी है। क्या ज्ञात करनी है? रोटर गति ज्ञात करनी है बटे पंद्रह सौ गुणा सौ। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये इधर जाके किससे, इससे गुणा हो जाएगा पंद्रह पाँच पिचहत्तर, कितना हो जाएगा? पिचहत्तर। तो यहाँ बचेगा पिचहत्तर बराबर पंद्रह सौ माइनस पूर्ण पूर्ण बार गति, क्या होगी? पूर्ण बार गति अर्थात फुल लोड गति। तो जब फुल लोड गति को इधर खंदा देंगे और ये पिचहत्तर प्लस का है तो माइनस में इधर जाके किसमें हो जाएगा? माइनस में। तो क्या हो जाएगा? पंद्रह सौ माइनस पिचहत्तर। तो जब पंद्रह सौ में से पिचहत्तर निकालेंगे तो कितना जाएगा? चौदह सौ पच्चीस आरपीएम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है slip sorry squirrel cage induction motor के बारे में? ऑप्शन ए दे रखा है रोटर के स्लॉट समानांतर है, बी दे रखा है रोटर को अंत में स्थायी रूप से छोटा कर दिया जाता है, सी दे रखा है रोटर प्रतिरोध स्टार्टर का उपयोग नहीं किया जा सकता है, डी दे रखा है बाहरी प्रतिरोध जोड़ने की कोई संभावना नहीं है, ई दे रखा है इनमें से कोई नहीं। तो एक स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर के बारे में इनमें से कौन सा कथन गलत है? गलत को बताना है आपको, तो फटाफट से बताइए इनमें से कौन सा कथन गलत है इंडक्शन मोटर के लिए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रोटर के स्लॉट समानांतर है, ये गलत है, ये ये ऑप्शन क्या है? गलत है। जबकि रोटर प्रतिरोध स्टार्टर का उपयोग नहीं किया जा सकता, ये भी सही है। रोटर को अंत में स्थायी रूप से छोटा कर दिया जाता है, ये भी सही है। और बाहरी प्रतिरोध जोड़ने की कोई संभावना नहीं है, ये भी सही है। जबकि यह कथन गलत है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है डीप बार इंडक्शन मोटर में स्किन प्रभाव अधिकतम होता है जब रोटर, ऑप्शन ए दे रखा है स्टैंड स्टील पर होता है, बी दे रखा इसकी अधिकतम गति पर चलता है, सी दे रखा बिना लोड पर चलता है, डी दे रखा आधे लोड पर चलता है, ई दे रखा पूर्ण लोड पर चलता है। तो डीप बार इंडक्शन मोटर में स्किन प्रभाव अधिकतम कब होता है? Option A, option right option बताना है क्या होगा इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्टैंड स्टील पर होता है। रोटर क्या होता है? स्टैंड स्टील पर होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है इंडक्शन मोटर के स्टेटर फ्रेम में सिलिकॉन स्टील के टुकड़े आमतौर पर खालिस्तान मोटाई के साथ होते हैं। ऑप्शन ए दे रखा शून्य पॉइंट पाँच एम एम, एक एम एम, एक पॉइंट पाँच एम एम, दो एम एम या दो पॉइंट पाँच एम एम। करेक्ट आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शून्य पॉइंट पाँच एम एम। इंडक्शन मोटर के स्टेटर फ्रेम में सिलिकॉन स्टील के टुकड़े आमतौर पर कितनी मोटाई के साथ होते हैं? शून्य पॉइंट पाँच एम एम के मोटाई पर। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि dc motor का घुमावदार क्षेत्र उल्टा होता है तो मोटर क्या होगी? एक ही दिशा में चलता है, विभिन्न गति से चलता है, विपरीत दिशा में चलता है, नहीं चलता है या जल जाता है। तो यदि dc motor का घुमावदार क्षेत्र उल्टा होता है तो क्या होगा? राइट आंसर बताना है। राइट आंसर हो जाएगा विपरीत दिशा में चलता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला क्वेश्चन है, बेहतर कॉइल्स वाले डीसी मशीनों के लिए कम्यूटेटर सेगमेंट्स की संख्या क्या होगी? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कॉइल्स की संख्या के बराबर ही होता है सेगमेंट्स की संख्या भी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि डीसी शंट मोटर 9 एम्पियर पर 1.8 किलोवाट का भार प्रदान करता है और शंट करंट 1 एम्पियर है तो आर्मेचर करंट क्या होगा? आर्मेचर करंट ज्ञात करना है, अर्थात आई ए का मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों आई ए का अर्थात आर्मेचर करंट ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होगा? Load current plus shunt current. क्या होगा? Load current minus sorry plus shunt current. तो लोड करंट कितना दे रखा है? 9 एम्पियर प्लस शंट करंट कितना दे रखा है? 1 एम्पियर। तो बराबर कितना हो जाएगा? 10 एम्पियर। राइट आंसर हो जाएगा 10 एम्पियर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, सिंक्रोनाइजेशन चलने वाली पावर सिस्टम वाले alternater के निम्न में से किस पैरामीटर से मेल खाने की प्रक्रिया है? वोल्टेज, आवृत्ति, फेज एंगल, फेज सीक्वेंस या इन सब। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number E. Option number E right answer हो जाएगा ऑप्शन ई, इन सब अर्थात उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ के सिद्धांत का उपयोग किसमें होता है? ट्रांसफार्मर में, generator में, चोक में, थर्मोकपल में, ट्रांजिस्टर में। तो गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ का सिद्धांत किसमें उपयोग लिया जाता है? बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट बताओ क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा generator में लिया जाता है। किसमें लिया जाता है? generator में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, ड्रम प्रकार के डीसी आर्मेचर वाइंडिंग में कॉइल साइड के संदर्भ में बैक पिच और फ्रंट पिच होनी चाहिए। सम और विषम, विषम और सम, दोनों विषम, दोनों सम, या तो ये या बी। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बैक पिच और फ्रंट पिच दोनों क्या होनी चाहिए? विषम होनी चाहिए। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, डीसी मशीन के आर्मेचर एम एम एफ को खालिस्तान वेव फॉर्म के रूप में अनुमानित किया जाता है। पल्सेटिंग, समकोणीय, त्रिकोणीय, साइनसोइडल, कोसिनुसोइडल। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा त्रिकोणीय। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। Thank you.